कांग्रेस की सरकार बनी है तब से लगातार नहरें चल रही है और पूरा रेगुलेशन जो था वो सही तरीके से चल रहा है। योजना है, पीने के पानी की योजना है, उनका एस्टीमेट बन चुका है और वो स्वीकृत हो गई है योजना।
जी।
और जो अपने जो और लगते हैं हमारे ब्लॉक नंबर सत्ताईस में पिचकराई है, लाल खां वाली ढाणी है, नौ सात चक है, छः आर पी एम है, सोलह सत्रह के एन एन है, तो सभी जगह विधायक जी के प्रयासों से सभी योजनाएं पूरी तरह से सफल हो रही है। कांग्रेस पार्टी के पक्ष में मतदान करें और गुड्डी देवी को विजयी बनाएं, क्योंकि उनकी विजय हमारी विजय होगी, हमारे विधायक जी की विजय होगी और हमारा प्रधान बनेगा कांग्रेस पार्टी का।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
नमस्कार, आप देख रहे हैं the Ground Network. मैं हूं आपके साथ विक्रम इंदौरा। मैं इस वक्त राजस्थान के नोहर तहसील के गांव रतनपुरा में पहुंच चुका हूं। बता दें कि हमारी टीम गांव-गांव जाकर के ये जानने का प्रयास कर रही है, जैसा कि यहां पर राजस्थान के अंदर पंचायत ब्लॉक समिति के चुनाव चल रहे हैं और चुनावी सियासी सरगर्मियां तेज हो चुकी है। हर पार्टी के कैंडिडेट है वो जनता के बीच जाकर वोटों की अपील कर चुके हैं, क्योंकि प्रचार जो है खत्म हो चुका है। इस वक्त मेरे साथ खास बातचीत करने के लिए जिन्द्रपाल गोदारा जी हैं, जो कि रतनपुरा के सरपंच हैं। बता दें कि यहाँ पर दो ग्राम पंचायतें हैं जिनका इकट्ठा जो है ब्लॉक लगता है और गुड्डी देवी सहारण जो कि कांग्रेस की ओर से यहाँ पर प्रत्याशी है। हम जिन्द्रपाल गोदारा जी से जानेंगे कि उनकी स्थिति इस वक्त क्या है, यहाँ पर कौन आगे चल रहा है, कौन पीछे चल रहा है। इन सारी बातों की नब्ज टटोलने के लिए आप हमारे कैमरे पर देख सकते हो जिन्द्रपाल गोदारा, रतनपुरा से सरपंच। जी सरपंच साहब, आपका स्वागत है।
हाँ जी, स्वागत है सभी को, नमस्कार।
जिंद्रपाल जी, जैसा कि पूरे प्रदेश की बात करें, राजस्थान के अंदर गहलोत की सरकार है, तो आप किस तरीके से जो गुड्डी देवी सहारण है वो चुनावी दंगल में है, आप इस चुनाव को किस तरीके से देखते हो?
हाँ जी। जो गहलोत जी की सरकार है उन्होंने पूरे दो वर्ष के कार्यकाल में अच्छा काम किया है। जैसे सिंचाई की हमारे यहाँ भाखड़ा क्षेत्र में तो प्रमुख समस्या सिंचाई की थी, तो लगातार जब से कांग्रेस की सरकार बनी है तब से लगातार नहरें चल रही है और पूरा रेगुलेशन जो था वो सही तरीके से चल रहा है।
जी। जी।
और जो भी जितने भी विकास कार्य हुए उन्होंने पूरा अपने क्षेत्र में विकास करवाने का पूरे राजस्थान में काम किया है। और हमारे विधायक जी है अमित जी चाचाण, वो लगभग यहाँ प्रत्येक गांव में प्रत्येक वर्ग से मिलते रहते हैं और अपने क्षेत्र में विकास कार्यों के लिए पूरी भागीदारी से निभाते हैं।
गोदारा जी, यहाँ पर जो भाजपा के लोग हैं उनका कहना है कि भाजपा की सरकार में नहरें चलती थी, कहीं ना कहीं पानी को लेकर के वो कांग्रेस को घेरते हैं। आप किस नज़रिए से देखते हो, क्या उनकी ये बातें सही है?
नहीं, ये बात बिल्कुल सत्य नहीं है, क्योंकि पिछली सरकार जो बीजेपी की सरकार थी उस सरकार में रोज़ाना किसान आंदोलन होते थे और लगातार किसानों की बारियां पीटी जाती थी और जो हरियाणा में पानी चोरी हो रहा था, तो इस सरकार में आने के बाद में इन्होंने लगातार नहरों का क्षेत्र किया और क्षेत्रों का दौरा किया। और हमारे विधायक जी ने तो लगातार आपने सुना होगा हरियाणा में भी, क्योंकि लगातार सात दिन तक भादरा क्षेत्र में नहर के किनारे बैठ करके और पंडाल में इन्होंने रात्रि सात दिन बिताए थे किसानों के पानी के लिए। तो हमारा बढ़िया तरीके से और कोई भी लगातार हमारे गांव में तो मैं बता देता हूँ मोटा मोटा इतनी समस्या थी कि पीने के पानी की भी समस्या थी। तो जब से इनकी सरकार कांग्रेस की सरकार आई है, पार्टी की सरकार बनी है, तब से लगातार कोई भी किसान सभी से संतुष्ट है और पूरा वर्ग, कोई भी ऐसा वर्ग नहीं है जो किसान का विरोध कर रहा है, लगातार इनके साथ में लोग जुड़े हुए हैं।
जी जिंद्रपाल जी, अगर यहाँ की हम प्रमुख समस्या की बात करें इस गांव की, क्योंकि रतनपुरा है, पिचकराई है, ये दोनों ग्राम पंचायत एक ब्लॉक में आते हैं, यहाँ की बड़ी समस्या क्या है जिसको लेकर अगर आप यहाँ से जीतते हो तो सबसे पहले आपकी प्राथमिकता उस समस्या को दूर करने पर रहेगी?
मैं तो बता दूं, मैं पहले से जीता हुआ हूं, परंतु हमारा जो कैंडिडेट है गुड्डी देवी, तो वो भी भारी मतों से ब्लॉक नंबर सत्ताईस इसमें मैं पहले 10 से 15 निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर यहाँ से चुनाव लड़ा था और मैं यहाँ से जीता था, पंचायत समिति सदस्य था। तो इस बार भी पूरा समर्थन मिल रहा है और भारी मतों से जीत होगी। और जो प्रमुख समस्या है वो पानी की समस्या थी, वो तो हल हो गई है। और हमारे गांव में प्रमुख समस्या है पीने के पानी की, तो विधायक जी के प्रयास से हमारे गांव में लगभग चार करोड़ सत्तानवे लाख की जो पेयजल योजना है, पीने के पानी की योजना है, उनका एस्टीमेट बन चुका है और वो स्वीकृत हो गई है योजना।
जी।
और जो अपने जो और लगते हैं हमारे ब्लॉक नंबर सत्ताईस में, पिचकराई है, लाल खां वाली ढाणी है, नौ सात चक है, छः आर पी एम है, सोलह सत्रह के एन एन है, तो सभी जगह विधायक जी के प्रयासों से सभी योजनाएं पूरी तरह से सफल हो रही है।
जी। अब जो आपको इस वक्त देख रहे हैं, दो दिनों के बाद में चुनाव भी होने हैं, जो इस वक्त आपको देख रहे हैं उनसे क्या निवेदन करते हो, ये इस बार चुनाव में बड़ा मुद्दा क्या रहेगा, लोग किसको देखकर वोट देंगे?
इस बार तो लोग है वो हमारे मुख्यमंत्री जी अशोक जी गहलोत और हमारे युवा लोकप्रिय विधायक अमित जी चाचाण, उनकी उनकी योजनाएं, उनके कार्य को देख करके एक तरफा और नोहर में जो प्रधान और जिला प्रमुख होगा जिले में वो कांग्रेस पार्टी का बनेगा और पूरी एक तरफ बहुमत से बनेगा।
और कार्य की बात है तो सभी, चाहे कोई भी काम हो, प्रत्येक में वो अच्छी तरह से करते हैं।
इस वक्त जो आपको देख रहे हैं, क्या निवेदन उनसे करते हो?
मैं तो सभी से यही निवेदन करता हूँ कि इस बार जो हमारी कांग्रेस की सरकार है तो सभी माताएं, बहनें और बच्चे, युवा सभी अच्छी तरह से भागीदारी निभाएं और कांग्रेस पार्टी के पक्ष में मतदान करें और गुड्डी देवी को विजयी बनाएं, क्योंकि उनकी विजय हमारी विजय होगी, हमारे विधायक जी की विजय होगी और हमारा प्रधान बनेगा कांग्रेस पार्टी का।
जीत के प्रति कितने के आश्वस्त हो आप? क्या आप बड़ी जीत का दावा करते हो?
हाँ जी, हम पूरी तरह से आश्वस्त है और हमारी बड़ी जीत होगी।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
ठीक है, धन्यवाद सभी को।
ये थे हमारे साथ सरपंच जिन्द्रपाल गोदारा जी, जिन्होंने बड़ी जीत का दावा किया है। इन्होंने स्पष्ट तौर पे कहा है कि यहाँ पर जो कांग्रेस के राज में जिस तरीके से, चाहे हम बात किसानों की करें, चाहे हम बात खेल की करें, हर क्षेत्र में यहाँ के क्षेत्र का विकास हुआ है। सहयोगी अभिषेक के साथ मैं विक्रम इंदौरा।
Hey there. Subscribe to my channel.